अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम कारी साकिब है। आज हम 84 लेक्चर शुरू कर रहे हैं। इस लेक्चर में भी हम रफ़ा, नसब और जर के बारे में पढ़ेंगे। आगे की चीज़ करेंगे हम। जैसे जैसे चीज़ें हम बढ़ती जा रही हैं, कोई चीज़ मुश्किल नहीं है। थोड़ा सा आपने कुरान को रीड करना है, इसमें चीज़ें ढूँढने की कौन सी हालत, तीन हालत, कुरान की आयत तीन हालतों में पाई जाती है। पहली है रफ़ा, दूसरी है नसब और तीसरी है जर। मेन हालत इसकी रफ़ा है और नसब और जर। नसब किस वजह से जाता है? इसके शुरू में इन्ना आ जाए या अन्ना आ जाए। जर में क्यों जाता है? क्योंकि कुरान में जो हरूफ जर इस्तेमाल हुए हैं वो दस हैं, वैसे सत्रह हैं। पिछले लेक्चर में हमने हाजा को पढ़ा, हाजी ही को पढ़ा और उसके फिर मुसन्ना का हमने देखा। मुसन्ना की रफ़ा कैसे होती है? आनी की आवाज़। आज मैं आपको कुरान की सूरह सूरह रहमान की एक आयत पढ़ूँगा। आपने बताना है कि ये नसब में है या जर में। कमेंट्स में आपने बताना है मुझे। मशरिक़ैनी, कुरान में आता है रब्बुल मशरिक़ैनी व रब्बुल मगरिबैन। अब ये मशरिक़ैनी है, मशरिक़ान, इसकी रफ़ा बनती है, मशरिक़ानी बनती है। इसकी बनती है मशरी मशरिक़ानी। अब इसकी नसब और जर होगी मशरिक़ैनी। मशरिक़ैनी और जर भी यही है।
कुरान से और एग्जाम्पल ले लेता हूँ मैं आपको। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है इन हाजी का मैं देख रहा हूँ, सूरह मुज़म्मिल है, इन हादी ही तज़किरा। पहले मैं हाजी ही लिखता हूँ, हाजी ही तज़किरा। गोलता अलामत क्या बताती है कि ये मुहन्नस की अलामत है। अब हादी ही तज़किरा, ये तो समझ में आ रही है रफ़ा में, क्योंकि हादी ही हादी ही हादी ही ये तीनों हालतों में एक ही रहता है। अब ये कुरान में आप चेक करना है, सूरह मुज़म्मिल में अल्लाह ताला फरमाता है इन हादी ही तज़किरा। तो अब इन्ना आ गया, अब इन्ना की वजह से ये सारा हिस्सा जो है नसब वाला है। फ़मन शाअ इत्तख़ज़ इला रब्बिही सबीला, इससे पीछे वाली आयत मैं आपको बताता हूँ। फ़असा फ़िरऔन रसूल फ़अख़ज़नाहु अख़ज़न वबीला फ़कैफ़ तत्तक़ून इन कफ़रतुम यौमन यजअलुल विल्दान शीबा अस्समाउ मुनफ़तिरुम बिहि कान वअदुहु मफ़ऊला। फिर आता है इन्न हाज़िही तज़किरा, वही वाली आयत। यहाँ पे मैंने हाज़ी ही लिखा, अब इन्ना आ गया तो ये, अब इस इन्ना की वजह से ये ये जो हिस्सा है ये नसब वाला हो गया। जर भी इसकी यही होगी, लेकिन जर में इन जो है ना इन्ना की जगह कुछ और आएगा, अब हम बाद में करेंगे। सिर्फ आपने ज़हन में रखें जब भी इन्ना आए कुरान की आयत में, उसके बाद आपने चेक करना है जो भी होगा वो नसब वाली आयत होगी। ये भी कुरान की आयत मैंने लिखी है, ये भी लिखी है। मैंने लिखा है कल, कल्बु, कल्बुन लिख देता हूँ, कल्बुन तनवीन के साथ। अब ये कौन सी हालत है? रफ़ा हालत है।
अब इसके शुरू में मैं लगा दूँ, ये हादी का मतलब होता है ये। ये इसका मतलब कल्बुन कहते हैं दिल को, और इसकी जमा आती है कुलूब। इंशाअल्लाह मैं आगे वाले लेक्चर में आपको बताऊंगा कि ये जमा मुकस्सर कैसे बनती है, कि जमा बनाते बनाते हम क्या होता है, कोई अल्फाज हम ऐड करने पड़ते हैं और कुछ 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 में ऐड नहीं करने पड़ते हैं। इसमें हम देख रहे हैं कि क़ल्बुन, लाम के बाद क्या आ रहा है, वाव आ रहा है, कुलूब। नसब में रखेंगे तो ज़बर के साथ, रफ़ा में रखेंगे तो पेश के साथ, और जर में रखेंगे तो बाकी नीचे ज़ेर आ जाएगी। इस लेक्चर में आपको मैंने बताया कि कुरान की आयत मैंने पढ़ी मशरिक़ मशरिक़ानी, अब ये रफ़ा में नसब में जाएगा तो मशरिक़ैनी हो जाएगा, तो जर भी इसकी मशरिक़ैनी होगी। सूरह मुज़म्मिल की आयत मैंने पढ़ी हादी ही तज़किरा, इन्ना आया तो इन्ना की वजह से हादी ही तज़किरा जो है वो नसब में चला गया। जर में तो इन्ना आते ही नहीं है। हरूफ जर दस इस्तेमाल होते हैं, वो है दूसरे मिन आला फ़ी। इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम मैं आपको बताऊंगा कि ये जर में क्यों जाते हैं। इसी आयत को मैं लूँगा, लेकिन थोड़ा सा मैं चेंजिंग करूँगा इसकी, ठीक है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।